नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि दुनिया में एक से बढ़कर एक खतरनाक और जहरीले जीव पाए जाते हैं, जिनसे अगर आपका सामना हो जाए तो वो पल भर में ही आप लोगों को मौत की नींद सुला सकते हैं। लेकिन क्या आप लोग इस बात को जानते हैं कि दुनिया में कुछ ऐसे जीव भी हैं जो कि मरने के बाद भी आप लोगों के लिए एक खतरा माने जाते हैं और आप लोग गलती से अगर उन्हें छूने की कोशिश करते हैं तो वो आप लोगों को पल भर में ही मौत की नींद भी सुला सकते हैं। अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे दुनिया के ऐसे जीवों के बारे में जो कि मरने के बाद भी इंसानों के लिए एक खतरा माने जाते हैं। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो और जानते हैं उन जीवों के बारे में। नंबर एक, ऑक्टोपस। आठ पैरों वाला ये जानवर अपने आप में बेहद ही अजीब और बुद्धिमान माना जाता है। ऑक्टोपस के बारे में ऐसा कहा जाता है कि अगर आप लोग ऑक्टोपस को बोतल में भी बंद कर देते हैं तो यह अपने आप को उसमें से निकाल लेता है। कोरिया और जापान में ऑक्टोपस खाए जाते हैं। कोरिया के अंदर इनके पैरों को काट करके इनकी डिश बनाई जाती है जिसे सनकाजी कहा जाता है। तो वहीं पर जापान के अंदर ऑक्टोपस को जिंदा ही खा लिया जाता है। दोस्तों, अगर ऑक्टोपस के छोटे-छोटे टुकड़े भी कर दिए जाएं तो भी ऑक्टोपस का हर टुकड़ा लगभग एक घंटे से भी ज़्यादा समय तक जीवित रहता है, जिस कारण से ऑक्टोपस खाने वाले लोगों के गले में कई बार ये टुकड़े फंस जाते हैं, जिसके कारण से उनकी मृत्यु हो जाती है। दक्षिण कोरिया और जापान में हर साल लगभग छः लोगों की मौत ऑक्टोपस खाने के दौरान हो जाती है। नंबर दो, सांप। दोस्तों, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि सांप एक बेहद ही जहरीला जीव होता है जिसकी एक बाइट आप लोगों को मौत के घाट उतार सकती है। दुनिया में लगभग तीन हज़ार प्रजातियों के सांप पाए जाते हैं, जिसमें से केवल छह सौ प्रजातियां ही जहरीली मानी जाती है। हर साल लगभग एक लाख तीस हज़ार लोगों की मौत सांप के काटने से होती है। टेक्सास में एक गार्डनर पेड़ों की कटाई छटाई कर रहा होता है। उसी दौरान वो देखता है कि उसके सामने एक रैटल स्नेक है। वो बिना देर किए हुए उस सांप का सर काट देता है और कटे हुए सर को उठा करके फेंकने की कोशिश करता है। तभी सांप उसको काट लेता है और अपना सारा जहर उस गार्डनर के शरीर में छोड़ देता है, जिसके बाद गार्डनर को हॉस्पिटल में एडमिट कराया जाता है, जहां पर गार्डनर को एंटी वेनम की छब्बीस डोज दी जाती है, जिसके बाद उसकी जान बचती है। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है कि अगर किसी सांप का सर उसके धड़ से अलग कर दिया हो तो उसके बाद भी वो इंसान को काटने की क्षमता रखता हो? तो दोस्तों, ऐसा हो सकता है और इसका मुख्य कारण है कि अगर सांप के शरीर को काट करके अलग कर भी दिया जाए तो भी सांप के सर में ऊर्जा बरकरार रहती है और साथ ही साथ सांप के सिर में इंफ्रारेड किरणों के छेद होते हैं, जिसके कारण से वो अपने शिकार को उसकी गर्मी से पहचान लेता है और वो अपने शिकार को मारने की हिम्मत और काबिलियत दोनों रखता है। नंबर चार, ब्लू व्हेल। ब्लू व्हेल अभी तक खोजा गया सबसे बड़ा समुद्री जीव माना जाता है, जिसकी लंबाई लगभग अट्ठानवे से लेकर के सौ फुट तक हो सकती है। तो वहीं पर इसका वजन एक से लेकर के 190 टन तक हो सकता है। वैसे तो ब्लू व्हेल अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा शांत मानी जाती है और ये कभी भी इंसानों पर अटैक नहीं करती, लेकिन ब्लू व्हेल मरने के बाद इंसानों के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक हो जाती है, क्योंकि ब्लू व्हेल का शरीर बहुत ज़्यादा भारी होता है और इसकी चमड़ी बहुत ज़्यादा मोटी होती है, जिस कारण से मरने के बाद ब्लू व्हेल के शरीर में बहुत सी गैसें जमा होने लगती है। जब ब्लू व्हेल के शरीर में हद से ज़्यादा गैस जमा हो जाती है तो ये एक धमाके के साथ ब्लू व्हेल के शरीर से बाहर आती है और ये धमाका इतना बड़ा होता है कि इसमें ब्लू व्हेल के शरीर के टुकड़े लगभग 800 फीट दूर तक जा सकते हैं। ये धमाका इतना तेज होता है कि किसी भी इंसान की जान तक जा सकती है, इसलिए कभी भी Mari hui whale के पास नहीं जाना चाहिए और उसे देखते ही दूर भाग जाना चाहिए।